Hello everyone, मैं sachinvishwakarma. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए Rainfed and dryland agriculture के वीडियो का पार्ट टू लाया हूँ। पार्ट वन मैंने बहुत पहले ही अपलोड किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था ड्राईलैंड क्या है, ड्राईलैंड फार्मिंग क्या है। और जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखा है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। अब हम आपको उसके आगे पढ़ाते हैं, बताते हैं। उसके आगे है, यहाँ तक तो उस दिन ख़त्म हो गया था भारत में शुष्क कृषि में समस्याएं। उसके आगे आपके सिलेबस में आता है Drought. Drought क्या है? तो Drought की जो परिभाषा है वो है वर्षा की वह स्थिति जब एक सप्ताह तक सामान्य की आधी या इससे कम वर्षा होती है, सूखा कहलाता है। Drought मीन्स होता है सूखा, और सूखा की डेफिनेशन होती है वर्षा की वह स्थिति जब एक सप्ताह तक सामान्य की आधी या इससे कम वर्षा होती है, सूखा कहलाता है। और एक और डेफिनेशन है, यदि वाष्पीकरण का औसत किसी सप्ताह का वर्षा की औसत के बराबर या उससे अधिक हो जाए तो उसे सूखायुक्त मौसम कहा जाता है। ये सूखायुक्त मौसम की परिभाषा है, सूखा की परिभाषा है। इसके बाद सूखे का वर्गीकरण, तो सूखे का वर्गीकरण जो है national commission on agriculture 1976 के अनुसार, 1976 के अनुसार सूखे को निम्नलिखित चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है मेटेरियोलॉजिकल Drought, दूसरा है एटमॉस्फेरिक Drought, तीसरा है हाइड्रोलॉजिकल Drought और चौथा है एग्रीकल्चरल Drought. Meteorological drought means होता है मौसमीकृत सूखा, और दूसरा एटमॉस्फेरिक मीन्स वातावरणीय सूखा, और हाइड्रोलॉजिकल Drought मीन्स जलीय सूखा, और एग्रीकल्चरल Drought मीन्स कृषि सूखा। तो अब बात करते हैं कि मेटेरियोलॉजिकल Drought क्या है। मेटेरियोलॉजिकल Drought है जब रेनफॉल जो है 75% से कम होती है, यानी कि it is defined as a condition, यह एक ऐसी कंडीशन को दर्शाता है होयर जहाँ पर एनुअल प्रेसिपिटेशन वार्षिक वर्षा कम होती है नॉर्मल, यानी जहाँ पर नॉर्मल नॉर्मल वर्षा से, सामान्य वर्षा से कम वार्षिक वर्षा होती है, वह जो है मेटेरियोलॉजिकल Drought को दर्शाता है from a for a long period, prolonged period, यानी लंबे समय तक। जब लंबे समय तक आधी या आधी से कम वर्षा होती है, नॉर्मल वर्षा से आधी वर्षा होती है या कम वर्षा होती है, तो उसे मेटेरियोलॉजिकल Drought कहा जाता है। अब बात करते हैं atmospheric drought. Atmospheric drought it is due to low air humidity, यानी जब हवा में लो एयर ह्यूमिडिटी होती है, हवा में कम आर्द्रता होती है, तो एटमॉस्फेरिक Drought कहा जाता है। It refers to a condition, या एक ऐसी कंडीशन अवस्था को दर्शाता है जब ट्रांसपायरेशन रेट बढ़ जाता है और एक छोटे पीरियड के लिए, यानी कि evaporation rate is higher than the received rainfall, यानी हमें जो वार्षिक वर्षा से जल प्राप्त होता है उससे ज़्यादा जब इवेपोरेशन रेट, यानी कि ट्रांसपिरेशन रेट और इवेपोरेशन रेट, वाष्पोत्सर्जन रेट और वाष्पीकरण रेट जब बढ़ जाता है तो उसे एटमॉस्फेरिक Drought के रूप में जाना जाता है। अगला है हाइड्रोलॉजिकल Drought. हाइड्रोलॉजिकल Drought है कि meteorological drought when prolonged result in hydrological drought with depletion of surface water and consequent drying of water bodies. यानी मीटरियोलॉजिकल Drought वह है जब प्रोलॉन्ग्ड रिजल्ट लंबे समय के लिए हाइड्रोलॉजिकल Drought लंबे समय के लिए जब surface water and consequent drying of water bodies, यानी जो वाटर बॉडीज़ हैं हमारे तालाब, नहर और जो अन्य सरफेस वाटर हैं जो हमारी पृथ्वी की सतह पर जल के स्रोत हैं, जब वो सूखने लगते हैं तो उसे हाइड्रोलॉजिकल Drought के रूप में जाना जाता है। अब अगला है एग्रीकल्चरल Drought. तो एग्रीकल्चरल Drought जो है इसे सॉइल Drought के नाम से भी जाना जाता है। It is the result of soil moisture stress due to imbalance between available moisture and evaporation of crop. यानी जब इवेपोट्रांसपिरेशन यानी वाष्पो वाष्पोत्सर्जन रेट जो है सॉइल मॉइस्चर से अधिक हो जाता है, यानी यानी कि वाष्पो वाष्पोत्सर्जन जो है वो हमारी जो मिट्टी में पाए जाने वाला मॉइस्चर कंटेंट है, सॉइल में जो नमी की मात्रा है उससे ज़्यादा हो जाता है, यानी जब इसमें इनबैलेंस असंतुलित हो जाता है, यानी कि जो हमारी मृदा में पानी की मात्रा है, नमी की मात्रा है, उससे ज़्यादा जब इवेपोट्रांसपिरेशन होने लगे तो उसे हम एग्रो एग्रीकल्चरल Drought कहते हैं। यानी कि जब हमारी फसलें जो है सूखने लगती हैं तो उसे हम एग्रीकल्चरल Drought कहते हैं। इसके बाद Drought को कई सारे भागों में बांटा गया है बेस्ड ऑन ड्यूरेशन। ड्यूरेशन के आधार पर जो है permanent drought, seasonal drought, contingent drought और इनविजिबल Drought. इसी प्रकार based on time occurrence, time के आधार पर बांटा गया है early seasonal drought, mid season drought और लेट सीजन Drought. और उसके बाद other term to describe drought यानी दूसरे भी प्रकार से बांटा गया है, इसमें रिलेटिव Drought और फिजियोलॉजिकल Drought में बांटा गया है। इसके बाद है important cause of agricultural drought, यानी कि किस कारण से जो है एग्रीकल्चरल Drought होता है, तो इनएडिक्वेट प्रेसिपिटेशन यानी जब अपर्याप्त वर्षा होती है, और इरेटिक डिस्ट्रीब्यूशन, और उसके बाद long long day spell in monsoon यानी जब लंबे समय तक बारिश नहीं होती है, और लेट ऑनसेट मानसून जब वर्षा जो है देर से शुरुआत होती है, यानी कि अपने समय से नहीं, समय से देर। जैसे वर्षा का समय जो है पंद्रह जून है, लेकिन वर्षा कभी-कभी क्या होती है पंद्रह जुलाई या अगस्त में स्टार्ट होती है। इसके बाद agri early withdrawal of monsoon यानी कभी-कभी क्या होता है कि वर्षा जल्दी हो जाती है तो लेट में हमें पानी नहीं प्राप्त होता है, वर्षा नहीं प्राप्त होती है तो सूखा पड़ जाता है। और lack of proper soil and crop management यानी कि proper soil and crop management जो हम मृदा का और फसल का मैनेजमेंट करते हैं, प्रबंधन करते हैं, उसमें प्रॉपर नहीं कर पाते हैं, उसकी कमी के कारण भी सूखा की समस्या का सामना करना पड़ता है।